नमस्कार, UFG News 24 में आपका स्वागत है, रुख करते हैं खास ख़वर पर तेज बहादुर यादव की याचिका सुप्रीम कोट ने की खारज नामांकन रद होने के बाद पहुंचे थे कोट सुप्रीम कोट ने तेज बहादुर यादव की याचिका खारज कर दी है दरसल वारानसी से महाकडबंदर की उमीदवार तेज बहादुर यादव का नामांकन रद हो गया था इसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोट का दरवाजा खटखटाया था याचिका पर सुप्रीम कोट ने कहा कि हमें दखल देने का कोई आधार नहीं मिला जनित याचिका के तौर पर इसमें दखल देने का कोई आधार नहीं है तेज बहादुर की ओर से प्रशांद भूशर ने कहा कि वो चुनाव को चुनोती नहीं दे रहे है उन्होंने कहा कि हमारा बस ये कहना है कि तेज बहादूर का नामांकन गलत तरीके से और गैर कानूनी तरीके से खारिज हुआ है और उन्हें 19 माई को चुनाव लड़ने की इजाज़त दी जाए प्रशान भूशन ने कहा कि मैंने अपनी बरखास्ती का आदेश नामांकन के साथ लगन किया था हमें जवाब रखने का पूरा मौका नहीं दिया गया मैं चुनाव को नहीं रोक रहा हूँ बस मैं चाहता हूँ कि मेरा नाम जोड़ा जाए इस खबर में इतना ही धन्यवाद